नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका हमारे uniqueonlineguru चैनल में। जैसा कि मित्रों हम लोग स्ट्रिंग के सीरीज में देख रहे हैं और हमने आप लोगों को एक चीज बता देना है कि आप लोग अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो इससे पहले एक वीडियो स्ट्रिंग पार्ट वन का वीडियो आप देख लीजिए, क्योंकि आप लोगों को ये वीडियो तभी समझ में आएगा जब स्ट्रिंग पार्ट वन आपने देख रखा होगा। तो स्ट्रिंग पार्ट वन वीडियो आप लोग सबसे पहले उसको देख लीजिए और इसमें हम लोग सारे ऑपरेशंस को बताएंगे कि स्ट्रिंग के कितने ऑपरेशंस होते हैं, कैसे हम लोग ऑपरेशंस को फॉलो करते हैं। ये सारी वीडियोस हम लोग इस पे सारे फंक्शंस को अप्लाई करेंगे, एक एक चीज को हम लोग देखेंगे। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो मित्रों हम लोग बात कर रहे हैं, किससे बात कर रहे हैं, स्ट्रिंग पे बात कर रहे हैं। तो चलिए हमने IDLE ओपन कर लिया है आप लोगों के सामने और आप लोग देख लीजिए यहाँ पे। अब हम एक एक करके अप्लाई करेंगे, एक एक करके आपको समझ में आएगा, ठीक है। अगर जहां पे कहीं भी आपको लगे कि कोई सुझाव देना है या फिर कोई और बात है तो आप जरूर कमेंट करिए, मैं आपके कमेंट का वेट करूंगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, मैंने यहां पे ए लिखा और इज इक्वल टू कर दिया, ठीक है। और हमने यहां पे दे दिया, क्या दे दिया भाई, ratnakar दे दिया, ratnakar दे दिया, ठीक है। और फिर हमने इसको क्लोज कर देना है। फिर हमें क्या करना है, अब देखिए यहां पे जैसे ही हम प्रिंट करके ए करेंगे वैसे ही देखिए कंप्लीट हम लोग यहां से क्या करेंगे, इसको सेव कर देंगे और सेव करने के बाद क्या करेंगे, हम लोग यहां से रन करा देंगे। और जैसे ही इसे हम लोग रन कराएंगे देखिए यहाँ पे कंप्लीट ratnakar प्रिंट हो गया है। यानी कंप्लीट प्रिंट करने के लिए क्या करना, हमें डायरेक्ट जिसको, जिस वैल्यू को हम लोग डिफाइन कराए रहेंगे उसके मेन की को हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इंटर करके प्रिंट कर देंगे। दोस्तों पहली चीज आप लोगों ने देख लिया, ठीक है। अब एक बात और, जैसे मान लीजिए आपने ये तो देख लिया, ये मैंने डबल कोट्स बताया है, लेकिन अगर मान लीजिए यहां पे हम लोग अगर सिंगल कोट्स देते हैं तब देखते हैं हमारा आउटपुट क्या आएगा, ठीक है। हम लोग सिंगल कोट्स दे करके देखिए फिर भी हमारा आउटपुट सेम आया, क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है कि सिंगल आउटपुट डबल आउटपुट से इसका कोई रिलेशन नहीं है, इसका मतलब ये आंसर सेम आता है दोस्तों। अब जो दूसरा है हमारा वो है, जैसे मान लीजिए हम लोगों को लेंथ चेक करना है, क्या चेक करना है भाई, लेंथ चेक करना है कि जो इसमें कितने कैरेक्टर्स अवेलेबल हैं। अगर इस चीज को हमें चेक करना हो तो हम लोग कैसे चेक करते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए हम लोगों ने प्रिंट किया यहाँ पे और यहाँ पे हमने क्या कर लेना है भाई, हमने क्या कर लेना है, यहाँ पे लेंथ लिखना है, ठीक है, और लेंथ लिख करके क्या करना, ए लिखना है, फिर हमें डबल कोट से इसको बंद कर देना है। अब ये बता देगा, जैसे इसको हम लोग रन कराएंगे, सेव करके जैसे ही इसको हम लोग रन कराएंगे, ये हमें तुरंत बता देना है कि जो है इसमें कितने कैरेक्टर्स यूज हैं दोस्तों। तो ठीक है, देखिए हम लोग देखते हैं, रन कराते हैं इसको। देखिए जैसे इसको हम लोग रन कराए, यहाँ पे एट दे दिया है, क्या दे दिया, एट दे दिया, आंसर एट आ रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे एक स्पेस दे दें तो देखिए स्पेस भी काउंट हो जाएगा। हम लोग रन करा देते हैं यहाँ पे, और जैसे ही हम इसको रन कराएंगे देखिए यहाँ पे नाइन कर दिया, इसका मतलब ये स्पेस भी क्या करता है, काउंट करता है दोस्तों। तो ये आप लोगों ने देख लिया लेंथ निकालना। अब जैसे मान लीजिए ये हमने बाय द वे ये हमें स्पेस दे दिया है, क्या दे दिया, व्हाइट स्पेस दे दिया है। अब इस व्हाइट स्पेस को हमें आ, किसी ऑपरेशन के माध्यम से अगर हटाना है तो वो होता है स्ट्रिप मेथड। क्या होता है भाई, स्ट्रिप मेथड होता है। तो स्ट्रिप मेथड हम लोग कैसे यूज करते हैं इस चीज को देखते हैं। हमें इतना लिख दिया, हम यहाँ पे ए लिखेंगे डॉट स्ट्रिप लिखेंगे, क्या लिखेंगे, स्ट्रिप लिखेंगे, ठीक। फिर हमें क्या करना है, इसको क्लोज कर देना है, यानी एक पैरेंथेसिस ब्रैकेट को हमें ओपन करना है और उसको क्लोज कर देना है। और दूसरा ये जो है पैरेंथेसिस, ये क्या है हमारा, ये पहले वाला है, ये क्या है पैरेंथेसिस, जो हमने पहले यहां से स्टार्ट कर रखा है, ये यहां पे हमने क्लोज कर रखा है दोस्तों, ठीक है। तो जैसे इसको हम रन कराएंगे देखिएगा ये, ये जो हमारा स्पेस है ये क्या करेगा, गायब कर देगा। देखिए हम रन कराते हैं, देखिए हमने रन कराया। अब देखिए कहां से स्टार्ट हो रहा है ये, ये हमारा जो स्टार्ट हो रहा है ये इसका लेंथ यहीं तक है। बस बात समझ में आई क्या है, इसका लेंथ यहीं तक है। लेकिन अगर हम लोग इसको ऐसे ही रन कराते तो क्या होता भाई, इसका लेंथ भी देता, ठीक है। तो इसका मतलब ये स्ट्रिप से हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा व्हाइट स्पेस होता है उसको हम लोग क्या कर देते हैं भाई, हटा देते हैं दोस्तों, ठीक है, यानी कि खत्म कर देते हैं। अब इसके बाद की बात करें अगर हम लोग, तो जैसे मान लीजिए क्या करना है भाई, हमने कोई करेक्टर लिखा है, आ, कोई नेम वगैरह कुछ भी लिखा है, उसको क्या करना, अपर केस में करना है। क्या करना है, अपर केस में करना है। तो हमें यहाँ पे क्या करना, अपर लिख देना है। क्या लिखना है भाई, अपर लिख देना है। और अपर लिख के एक खोला, एक बंद किया और दूसरा भी बंद किया, ठीक है। फिर हम लोग इसको कुछ नहीं करना है, हमें यहाँ से सेव करना है और यहाँ से रन कर देना है। जैसे ही हम लोग क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए आंसर क्या दे रहा है, यहाँ पे कैपिटल में ratnakar दे रहा है, यानी यहाँ पे हमने अपर केस किया और वहां पे आंसर क्या आ गया भाई, हमारा आंसर जो आ गया वो आ गया ratnakar का। क्या आया यहाँ पे आंसर, ratnakar का आ गया। तो ये हमारा अपर केस का हो गया, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए हमें लोअर केस करना है, क्या करना है, लोअर केस करना है, तो कुछ नहीं करना है, यहाँ पे हम लोग इसको सेव करेंगे, रन कराएंगे। देखिए जो हमारा ये कैपिटल आर है यहाँ पे, ये कैपिटल आर क्या हो गया है, स्मॉल are में दोस्तों चेंज हो गया है। देखिए बात समझ में आई? ये देखिए क्या हुआ है, ये हमारा स्मॉल आर में हो गया है। तो इस तरीके से क्या होता है हमारा आ, हमारा अपर केस लोअर केस को हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। अगले की बात अगर इसी में करें हम लोग तो रिप्लेस करना कैसे है। जैसे मान लीजिए हम लोग क्या है भाई, ये हमारा आर है, क्या है, ये हमारा आर है, और आर को मैंने क्या कर देना है कि आर के जगह जेड यूज कर देना। क्या यूज कर देना है, जेड यूज कर देना है। तो कैसे होगा इस चीज को हम लोग देखते हैं। देखिए पाइथन में केस सेंसिटिव होता है, ध्यान रखिएगा। क्या होता है, पाइथन में केस सेंसिटिव होता है, तो <coughs> सॉरी आप लोग केस को जरूर में ध्यान में रखिएगा। तो हमें यहाँ पे कुछ नहीं कर देना है, यहाँ ए डॉट क्या कर देना है, रिप्लेस करना है। क्या करना है भाई, रिप्लेस कर देना है। और रिप्लेस करके क्या करना, ओपन करना है ब्रैकेट, और फिर डबल कोट्स के अंदर क्या देना है भाई, आर देना है, फिर डबल कोट्स बंद, फिर क्या करना है, कॉमा, और फिर हमें यहाँ पे क्या करना है भाई, जेड कर देना है। क्या करना है, जेड कर देना है, और हमें इसे क्लोज कर देना है। हम इसको जैसे ही क्लोज करेंगे, ठीक है, जैसे इसको हम लोग क्या करेंगे, क्लोज करेंगे, और क्लोज करके इसे सेव करेंगे यहाँ से, और सेव करके क्या करेंगे भाई, रन करा देंगे। जैसे ही इसे हम लोग रन कराएंगे, देखिए हमारा क्या हुआ, यहाँ z की एक r की जगह क्या हो गया है, z हो गया। दिख रहा होगा आप लोगों को आउटपुट में कि हमारा जो यहाँ पे r है उसकी जगह क्या दे दिया भाई, z दे दिया है, ठीक है। तो इससे हम लोग क्या करते हैं, स्पेस हम लोग क्या करते हैं भाई, रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। एक और एग्जाम्पल, एक ऑपरेशन हम लोग और इसमें देख लेते हैं, क्योंकि एक थोड़ा सा और बचा। वैसे मान लीजिए हम लोग क्या करना है, चेक करना है। क्या करना है भाई, चेक करना है कि ratnakar में कर है या नहीं। क्या चेक करना है, ratnakar में कर है या नहीं। तो हम लोग क्या करेंगे, एक वैल्यू डिफाइन करेंगे, और वैल्यू डिफाइन करके क्या लिखेंगे, इसके अंदर लिखेंगे या सॉरी कर लिख देते हैं, ठीक है। कर लिख दिया हमने, फिर इसको क्लोज किया, फिर इन करके ए कर दिया, ठीक है। फिर हमें क्या कर देना है, प्रिंट एक्स कर देना है, और जैसे ही हम लोग प्रिंट एक्स करेंगे, देखिए ये अगर होगा तो ट्रू देगा, नहीं होगा तो फॉल्स देगा, ठीक है। क्या करेगा ये, फॉल्स दे देगा, ठीक है। देखिए अगर यहाँ पे अवेलेबल है तो वो ट्रू कर दिया। क्या कर दिया भाई, यहाँ पे ट्रू कर दिया। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे कर अवेलेबल है। लेकिन अगर मान लीजिए, जैसे फॉर एग्जांपल की बात अगर हम लोग करें, तो हम लोग जैसे मान लीजिए कर के जगह अगर हम लोगों ने जर लिख दिया, क्या लिख दिया, जर लिख दिया, और फिर भी हम लोग इसको क्या किया, रन कराए, तो देखिए फॉल्स देगा। देखिए फॉल्स दिया। फॉल्स क्यों दिया, क्योंकि जर is not available in the string. बात समझ में आई आपको? तो इस तरीके से हमारी स्ट्रिंग के ऑपरेशंस हैं। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको लगता है कि आपको कोई सुझाव देना है तो बिल्कुल आप लोग एक बार कमेंट जरूर करिए, मैं आपके कमेंट का वेट करूंगा और आपके कमेंट के अकॉर्डिंग मैं वीडियोस को बनाऊंगा। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।